स्वागत है दोस्तों आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि जियो का जो एयर फाइबर आता है उसके साथ अपने सीसीटीवी कैमरे कैसे ऑनलाइन कर सकते हैं। आज मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा, क्योंकि मैं एक साइट पर हूँ जहाँ पर मैं जियो फाइबर इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये देख सकते हो मेरे पास जियो फाइबर का बॉक्स है, इसे मैं यहाँ पे इंस्टॉल करने वाला हूँ और आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप इसे कैसे इंस्टॉल कर सकते हो और कैसे इसके साथ सीसीटीवी कैमरे अपने ऑनलाइन कर सकते हो। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा।
तो सबसे पहले इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसकी अनबॉक्सिंग मैंने एक बार कर ली थी, इसलिए डब्बे की हालत थोड़ी खस्ता है, आप देख सकते हो। इसके साथ दो डिवाइस आती है। मेरे पास जो डिवाइस है इंडोर वाली डिवाइस है, एक आउटडोर वाली डिवाइस आती है जो घर के बाहर इंस्टॉल होती है। जब जियो का कनेक्शन आप बुक कराते हो तो आपको इंस्टॉल करवाने की ज़रूरत पड़ती है और जो कनेक्शन इंस्टॉल करने आते हैं वो खुद उसे लगा के जाते हैं आपके आउटडोर में, छत पे या कहीं पे भी लगा देते हैं। जब आप इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। इसके ऊपर कागज़ का रैप हो रखा है, पीछे कुछ इस तरह के पासवर्ड वगैरह लिखे हुए हैं। अब इसे साइड में रख देते हैं। एक चार्जर है, कुछ इसमें लेटर भी मिलेंगे, उनकी हमें ज़रूरत नहीं है। ये जो आप देख रहे हो ये छप्पन वोल्ट से चलने वाली डिवाइस है। पावर केबल की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, जो कि आपको इसके अडोप्टर में इंसर्ट करनी है। मैं इसे करके दिखा देता हूँ एक बार। और जो ये हमारी दूसरी तरफ की वायर्स है, एक लैन है और एक डीसी पिन है, ये आपको अपने राउटर में लगानी है। थोड़ी बड़ी है, मैं आप लोगों को पहले से साइड करके दिखा देता हूँ। ये देखो, ये आपको अपने जो नीचे का राउटर है उसमें लगानी है और ये आपको डीसी में लगानी है। मैं आप लोगों को सारा कुछ प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। और ये जो आप देख रहे हो इसमें यहाँ पे एक पोर्ट है, ऊपर से जो वायर आती है वो आप इसमें लगा सकते हैं। एक साथ एक इसके साथ वायर भी आती है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, डेढ़ मीटर की लैन केबल है, लेकिन इस लैन केबल की क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब राउटर में केबल लगाते हैं। मेरे पास दो केबल है, आप देख सकते हो, एक लैन और एक डीसी। और मैं राउटर उठा लेता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ कि आपको कौन सी केबल कहाँ लगानी है। ये राउटर है मेरे पास, जो ब्लू का ऑप्शन है इसमें आपको ये केबल लगा देनी है जो अडोप्टर की है, और जो डीसी का ऑप्शन है इसमें आपको जो डीसी दिख रही है साइड में ये लगा देनी है, ये वाली केबल। थोड़ा अच्छे से ध्यान से लगाना, अगर लूज़ रहेगी तो पावर आने की दिक्कत आपको रहेगी। अब मैं आप लोगों को इसके कुछ फीचर बताता हूँ। सबसे पहले मैं बताऊंगा कि अगर आप कभी पासवर्ड भूल जाओ तो इसे रीसेट कैसे करोगे। साथ में एक बटन देख सकते हो, छोटा सा बटन है, अंदर होता है इसके, वहाँ से आप इसे रीसेट कर सकते हैं। अडोप्टर को आप रीसेट वगैरह कुछ नहीं कर सकते, इसकी जो सेटिंग आती है वो सारी डिफ़ॉल्ट पे आती है। बस क्वालिटी कह सकते हो। जो ये पोर्ट देख रहे हो इसमें जो आपकी आउटडोर वाली वायर है वो आके कनेक्ट करनी है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा ये जो इसके साथ लैन केबल आती है इससे आप अपना डीवीआर ऑनलाइन कैसे कर सकते हो, अपने पीसी में नेट कैसे चला सकते हो। इसके अंदर आपको चार लैन पोर्ट देखने को मिलते हैं। इसके साथ जो केबल आई हुई है इसकी भी क्वालिटी बहुत बढ़िया है। और ये केबल आप इधर से अपने लैपटॉप में, एनवीआर में, पीओई स्विच में या आपका जो डीवीआर है उसमें लगा सकते हो। बस एक बात ध्यान रखनी है आपको, एनवीआर या डीवीआर जो भी है अगर आप उसे ऑनलाइन करना चाहते हैं तो डीएचसीपी उसका अनेबल कर सकते हैं। तीन पोर्ट आपको इसमें और देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं बात करूँ वाईफाई या इसके लैन पोर्ट में, तो हमें इसके जो लैन पोर्ट की स्पीड है वो ज़्यादा अच्छी मिलेगी। वाईफाई में हमें अगर हमारा फ़ोन 2.4 गीगाहर्ट्ज़ को सपोर्ट करता है तो उसे ऑटोमेटिक ले लेगा, और अगर 5 गीगाहर्ट्ज़ तक का सपोर्ट करता है 5G को तो उसे भी अपने आप ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेता है। ये इस डिवाइस के अंदर मुझे एक प्लस ऑप्शन मिला। आप इसे कहीं भी हैंग कर सकते हो, साथ के इसके साथ एक स्टैंड आता है, आप इसे स्टैंड लगाकर कहीं पे भी जहाँ पे भी आपको हैंग करना है वहाँ पे इजीली हैंग कर सकते हो। आपको इसमें कोई दिक्कत आ रही है तो उसके लिए आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं। आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी मैं कोशिश करूँगा कि पूरी की पूरी सॉल्व करूँ। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी पहले भी जिसमें मैंने बताया था कि आप लोग इसे कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अब उस पर बहुत सारी कमेंट आई थी कि आप इसे हमें प्रैक्टिकली करके दिखाओ, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई है, नहीं तो उस वीडियो में भी मैंने सब कुछ अच्छे से समझा रखा। और इसका अगर आपको आईपी चेंज करना है या सीखना है कि आपको आईपी कैसे चेंज कर सकते हैं इस राउटर का, जैसे हम नॉर्मल 4g router का आईपी चेंज कर सकते हैं उसी तरह आप इसका भी आईपी चेंज कर सकते हैं। उसके लिए भी मेरे चैनल पर बहुत जल्दी वीडियो आने वाली है। और अगर आप सीसीटीवी से रिलेटेड काम करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे चैनल पर आपको बहुत सारी सीसीटीवी से रिलेटेड वीडियो मिलेंगी।
आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया है कि आप जियो के एयर फाइबर के साथ कैसे अपने cctv camera ऑनलाइन कर सकते हैं, अपने कंप्यूटर वगैरह कैसे इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, उसके लिए आप मुझे नीचे कमेंट कर। धन्यवाद दोस्तों।